आज हम शकरकंदी को बॉईल करेंगे कुकर में, वो भी बिना पानी के। ये तरीका आसान के साथ साथ बहुत ही अच्छा तरीका है। हम अक्सर शकरकंदी को पानी डाल करके बॉईल करते हैं तो हम देखते हैं कि इसका मिठास भी कम हो जाता है, कभी-कभी ओवर कुक हो जाती हैं। या हम शकरकंदियों को भूनते हैं तो हमारी शकरकंदी अक्सर जल जाती है और छीलने पर काफ़ी सारा जो उसका गूदा है वो भी निकल जाता है। आज मैं शकरकंदियों को ना भूनूंगी और ना ही बॉईल करूंगी। तो ये बहुत ही सरल तरीका है। अगर आपको मेरा मेथड अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि आपको ये मेथड कैसा लगा।
हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। Brijwasi Vyanjan फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूं सीमा पांडे।
तो चलिए बॉईल करना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले शकरकंदियों को अच्छी तरीके से दो तीन बार धो लेंगे, क्योंकि शकरकंदी के ऊपर काफ़ी सारी डस्ट रहती है। तो आप चाहें तो इस तरीके से धो सकते हैं, आप चाहें तो नल पर धो लीजिए। देखिए मैंने इनको अच्छी तरीके से धो लिया है। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। आप latest video Facebook page, Instagram पर भी देख सकते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से इनको दो तीन बार धो करके तैयार कर लिया है। अब हमारी शकरकंदी धुल करके तैयार हो गई हैं। अब हम लेंगे एक कुकर और कुकर के तले पर हम थोड़ा सा देसी घी से ग्रीस कर लेंगे। देखिए हम थोड़ा सा इस तरीके से लेकर के उसे चिकना कर लेंगे। मैं सजेस्ट करूंगी कि आप देसी घी से इसको ग्रीस करें, इससे शकरकंदी में बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आती है। देखिए मैंने इस तरीके से ग्रीस कर लिया है। अब हम इन शकरकंदियों को इसमें सेट कर देंगे। आप चाहें तो एक लेयर में बना सकते हैं और अच्छी तरीके से इनको एक लेयर में सेट कर देंगे। यदि आपकी शकरकंदी ज़्यादा है तो आप दो लेयर में बना सकते हैं। देखिए मैंने इनको अच्छी तरीके से एक लेयर में सेट कर दिया है। अब देखिए मैंने यहाँ पर दो किचन टॉवल लिए हैं। आप चाहें तो आपके पास हो तो आप कोई मोटा टॉवल भी ले सकते हैं एक। तो देखिए इस तरीके से मैंने इनको पानी से अच्छी तरीके से डिप कर लिया है और इनको अच्छी तरीके से ही निचोड़ दिया है। हमें ध्यान रखना है कि इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। इस तरीके से शकरकंदियों को बॉईल करने से ये ना तो ओवर कुक होती हैं, ना ही जलती हैं या ज़्यादा नहीं बनती हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने दोनों जो किचन टॉवल हैं उनको गीला कर लिया है। किचन टॉवल को शकरकंदी के ऊपर अच्छी तरीके से लगा देंगे और ध्यान रखेंगे हमें पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालना है। अच्छी तरह लगाने के बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे। अब हम कुकर को गैस पर रख देंगे और फ्लेम को हम मीडियम लो कर देंगे।
और देखिए इसमें जैसे ही हमारी गैस बन जाएगी हम फ्लेम को एकदम से लो कर देंगे
और करीब पंद्रह से बीस मिनट हम लो फ्लेम पे इसको पकने देंगे।
देखिए, लो फ्लेम पर केवल इसमें से आवाज़ आएगी, सीटी नहीं आएगी, क्योंकि हमने इसको एकदम से सिम कर दिया है, यानी एकदम से लो कर दिया है। अब इसे पकते हुए करीब 15-20 मिनट हो गए हैं। अब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसकी गैस को खुद ही शांत होने देती हूँ। हम इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे, जब इसकी गैस शांत हो जाएगी खुद ही, तभी हम इस कुकर को खोलेंगे, उससे पहले हम नहीं खोलेंगे। अब देखिए, हमारे कुकर की गैस शांत हो गई है। अब मैं इसके ढक्कन को खोल लेती हूँ। आप अपने हाथ का ध्यान रखते हुए इस कपड़े को किसी चिमटे की सहायता से निकाल लीजिए, क्योंकि ये भी बहुत गर्म है। देखिए, अब मैं शकरकंदियों को भी निकाल कर दिखाती हूँ और ये अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। मैं भी आपको प्लेट में सभी को निकाल के दिखाती हूँ। देखिए, मैं दाब कर दिखा रही हूँ, बिल्कुल एकदम से सॉफ्ट हो गई हैं। ये पंद्रह मिनट में पक जाती हैं, लेकिन पंद्रह से बीस मिनट भी आप पका सकते हैं, जिससे ये अच्छी तरीके से अंदर तक पक जाए। देखिए, मैं सभी को प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं आपको छील करके दिखाती हूँ। देखिए, सभी अच्छी तरीके से पक चुकी है अंदर तक। अब मैं आपको छील करके दिखाती हूँ। ये बिल्कुल उसी तरीके से छिलेंगी, बहुत ही आसान तरीके से, सॉफ्ट तरीके से। ना ही इनका जो पल्प है, गूदा है, वो छिलके के साथ आएगा और ना ही ये ओवर कुक हुई हैं। और इनका जो मिठास है ना, वो भी बरकरार रहता है, ना तो जलता है और ना ही पानी के साथ निकलता है। तो इस बहुत ही आसान तरीके से आप शकरकंदियों को पका सकते हैं। आप इन्हें भूनना भी कह सकते हैं या इन्हें बॉईल करना भी कह सकते हैं। इस मेथड से पकी हुई जो शकरकंदियाँ होती हैं, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो देखिए, मैं अभी आपको काट करके भी दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही आसान तरीके से कट रही हैं। आप इन पर चाट मसाला, काला नमक डाल करके आप खा सकते हैं। मैं अभी आपको हाथ से भी तोड़ करके दिखाऊंगी कि कितनी सॉफ्ट है, अंदर तक पकी हुई है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेथड बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में, सोशल मीडिया पर, रिलेटिव्स में इस मेथड को शेयर ज़रूर कीजिए। तो इस सरल मेथड से आप शकरकंदी पकाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।